सहीदों की चिताओं पर लगेंगे हर बरस मेले वतन पर मरने वालों का यही बाकी निशा होगा नमस्कार मैं हूँ स्यूपांडे और आज मैं आपको लेकर आया हूँ एक ऐसी जगा पर जो एकिहासिक जगा है और यहाँ पर 100 लोगों को फासी दी गई थी 1857 कांती में जी हाँ आज हम बात करने वाले हैं 1857 की कांती में 100 लोगों को फासी दी जाने वाली जगह जिसे फासी इमली की नाम से जाना जाता है प्रियाग राज का या प्रशिद्ध अस्थल अंग्रेजों के जुल्मों सितम का एक ऐसा अस्थान है जिसके बारे में साइध ही कोई ऐसा व्यक्ति होगा जिसने ना सुना हो और इसको सुनकर किसी की भी रूह कांप उठती है आई आपको दिखाते हैं कि इस अस्थल पर क्या है क्या चीज़े हैं और अंग्रेजों की जुल्मों सितम की इंतहां सहन करने वाले और उसका गवाह रहने वाले इस अस्थल की आज क्या दसा है और क्या इस्थिती है आई आपको दिखाते हैं सबसे पहले में आपको दिखाता हूँ यह जगह जो राष्ट्री धरोहर इसमारक की रूप में आज जानी जाती है सबसे पहले आपको दिखाते हैं अंदर अस्थल में क्या है आपको सबसे पहले यहाँ पर दिखती है भारत माता की एक प्रतिमा जहां पर जब भी कोई राष्ट्री ते ओहार होता है कोई तीथी होती है तो यहां पर लोग मालियारपड करने आते हैं लोग यहां पर फोटो खिचवाने आते हैं जो राष्ट्री नेता हैं, जो यहां के लोकल नेता हैं, सभी यहां पर आते हैं, और यहां पर मालियारपन करते हैं, लेकिन उसके बाद कोई सोंसता ही नहीं है, कि इस राष्ट्री धरोहर को कुछ आगे भी किया जाना चाहिए, यहां पर कुछ और भी हो सकता है, इसका लोगों को संदेश, जानकारी देने के लिए, लोगों को प्रृतसवाहिद करने के लिए, अपने देश प्रवावना को बढ़ाने की लिए इसको शुर उछी रखा जा सके और ताकि लोग इसको समझ पाएं, और इसका इताहज ब कर दीशाज लोग जान पाएं लोग बताते हैं कि यहीं पर एक इमली का पेड़ हुआ करता था और वही इमली का पेड़ था जहां पर 1857 की कांथी में सव लोगों को फांसी के फंदे पर चढ़ा दिया गया था सव लोगों को मार दिया गया था फांसी दे करके यहां पर आप देखेंगे खेर फांसी का पेड़ है अब तो नहीं है लेकिन इसके बगल में एक इमली का पेड़ और लगा दिया गया है और ये इमली का पेड़ अब उसका प्रतीख है ये कहा जा सकता है क्योंकि जो असली पेड़ था जिसपन लोगों को फांसी पर लटकाया गया था अब वो पेड़ यहां पर नहीं रहा यहां पर आप देखिएगा एक यहां जो दिवार है दिवार पर लिखा हुआ है धरोहर मतलब यह एतिहासिक धरोहर के रूप में है इतिहास के पन्नों में दर्ज है लेकिन सिर्फ यह बाते इतिहास के पन्नों तक इसी में रहे गई है जिस पर अब किसी का कोई ध्यान नहीं है सिर्फ यहां पर लोग अपनी सेल्फी लेने के लिए लोग फोटो खिचवाने के लिए आते हैं और उसके बाद चले जाते हैं भूल जाते हैं यहां इसके बगल में देखेंगे तो आपको चन्द्शेखार आजाद, वीर शहीद चन्दसेखार आजाद की प्रतिमा भी दिखेगी, जो कि यहां पर शामनी आपको दिख रही होगी, इस तरह से यहां पर जो वीर शहीद है, आपको समने एक बोड भी दिख रहा है, याद करो कुर्बानी लाखो सलाम, सलाम तो किया जा रहा है, कुर्बानी को याद किया जा रहा है, लेकिन कुर्बानी कैसे याद रहेगी सालों साल तक, जब इनको इसी तरह से नजरमदाज किया जाएगा, जब इनकी सुरच्छा होन जो राजनेतिक उपेच्छा का सिकार हो रहे हैं, इन पर ध्यान दिया जाना बहुत जरूरी है, ताकि हमारी आने वाली जो पिढ़ी है, उस पिढ़ी को कुछ संदेश मिल सके, कुछ जानकारी मिल सके, और उनमें भी देश भक्ति की भावना पैदा हो सके, तो मैं जो भी लो की सुरच्छा हमारी आने वाली पिढ़ी को राष्ट प्रेम की भावना से उत्रोद करेगी, कृप्या इस पर ध्यान दें, मिलता हो फिर शे कुछ ऐसी जानकारी साथ, तब तक के लिए जै हिन, जै भारत